जय हिंद साथियों, नमस्कार। Jeet Ki Pathshala में एक बार आपका फिर से स्वागत है। और साथियों, हम आपको जैसे कि पिछले वीडियो में बता चुके हैं कि UPSSSC यानी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एएनएम की भर्ती 2024 के लिए निकाली है और इसमें कुल पद हैं 5272। तो जिसके बारे में हम डिटेल में वीडियो में बात कर चुके हैं, तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिए, उसका लिंक भी हम आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो साथियों, हम आपको बता दें कि ये जो भर्ती 2024 की निकाली है ये परमानेंट भर्ती है और इसमें चार हज़ार आठ सौ बानवे पद समान चयन है और तीन सौ अस्सी जो है विशेष चयन है। कुल मिलाकर पाँच हज़ार दो सौ बहत्तर पदों के लिए ये भर्ती निकाली गई है। काफ़ी अभ्यर्थियों के बीच इस भर्ती को लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन चल रहा है कि इसमें पीईटी आवश्यक है अथवा नहीं है, और अगर आवश्यक है तो कौन सी पीईटी इसमें चाहिए 2021, 2022 या 2023। तो और साथ ही पीईटी में कितने नंबर होने चाहिए, यानी कि पीईटी में मिनिमम कितने मार्क्स वाले अभ्यर्थी इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो बहनें संविदा एएनएम के रूप में कार्य कर रही हैं उनको इस भर्ती में कितना फ़ायदा होगा, कितने साल के अनुभव के आधार पर उनको कितना वेटेज मिलेगा। तो इन सभी बिंदुओं पर डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक ध्यान से जरूर देखिए। और उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके शेयर करें, और साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सेलेक्ट कर लें, जिससे कि इस भर्ती से संबंधित लेटेस्ट अपडेट और साथ ही इसकी तैयारी से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। साथ ही UPSSSC ANM भर्ती दो हज़ार हैं, इस भर्ती से संबंधित जो कन्फ्यूजन है उन पे, उन बिंदुओं पे, तो साथियों जैसे कि काफ़ी लोगों को ये कन्फ्यूजन है कि इस भर्ती के लिए दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस या दो हज़ार तेईस की पैट पी यानी पीईटी यानी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा होनी चाहिए या कौन से साल के इसके लिए आवश्यक है। तो साथियों, हम आपको बता दें कि इस भर्ती के लिए जैसा कि आयोग द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें स्पष्ट रूप से दिया गया है कि इसके लिए जो मुख्य परीक्षा होगी उसमें शॉर्ट लिस्टिंग के लिए केवल वही जो आवेदक हैं वो एलिजिबल होंगे जो पीईटी 2023 में सम्मिलित हुए हों। तो ये महत्वपूर्ण बिंदु है। और साथ ही अगर बात करें कि पैट में कितने नंबर चाहिए, क्या माइनस वाले भी इसमें आवेदन कर सकते हैं या जीरो वाले, तो हम आपको क्लियर इसमें स्पष्ट रूप से बता दें कि जो नोटिफिकेशन है उसके आधार पर जो स्पष्ट रूप से दिया गया है उसमें है कि 2023 की पीईटी परीक्षा में सम्मिलित होना चाहिए और साथ ही साथ में यानी आपका जो पीईटी 2023 की परीक्षा है उसमें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड वैध संख्या संख्यात्मक स्कोर के साथ जारी किया गया है। और इसमें हम बता दें कि वास्तविक स्कोर अथवा नॉर्मलाइज्ड स्कोर में शून्य या उससे कम अथवा नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा। यानी कि अगर आपके इस परीक्षा में शून्य हैं या निगेटिव मार्क हैं तो आप इसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं। और अगर आपके इसमें प्लस में अगर 0.5 भी हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एक है, दो है, कुछ कितने भी मार्क्स हों पर वो धनात्मक होने चाहिए, यानी प्लस में मार्क्स होने चाहिए, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और आप मुख्य परीक्षा के लिए एलिजिबल भी हैं। साथियों, अब बात करते हैं जो बहनें संविदा एएनएम के रूप में कार्य कर रही हैं, यानी कि स्वास्थ्य विभाग में नेशनल हेल्थ मिशन यानी राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत जो भी संविदा एएनएम के पद पर कार्य कर रही हैं, तो उनको कितना फ़ायदा मिलेगा इस भर्ती में, क्योंकि ये परमानेंट भर्ती है। तो काफ़ी दिनों से आप लोग भी इंतज़ार कर रहे थे कि जो परमानेंट भर्ती है वो कब आएगी, जिससे आप लोग उसमें शामिल हो सकें और आप निश्चित सफलता प्राप्त कर सकें। तो हम आपको बता दें कि जो भी एएनएम बहनें संविदा पर पहले से कार्य कर रहे हैं एनएचएम के अंतर्गत, उनको इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, जैसा कि पिछली भर्ती में भी हुआ था। साथियों, हम आपको बता दें कि इसमें जो अनुभव है आपका संविदा के रूप में, एएनएम के रूप में कार्य करने का, उसमें आपको तीन अंक से लेके पंद्रह अंक तक का फ़ायदा मिल सकता है आपके प्रत्येक वर्ष के कार्य के आधार पर, अनुभव के आधार पर। तो हम आपको स्पष्ट कर दें इसको क्लियर कि अगर आपने एक वर्ष तक इसमें संविदा एएनएम के रूप में कार्य किया है तो आपको तीन अंक का फ़ायदा मिलेगा और दो वर्ष वालों के लिए इसमें छः अंक का फ़ायदा और तीन अंक, तीन साल के जो कार्य है, अनुभव है, उसको उनको नौ अंक का, और साथ ही चार वर्ष तक अगर आपने कार्य कर रही हैं आप तो वो आपको बारह अंक का फ़ायदा, और साथ ही में पाँच साल से जो भी एएनएम बहनें संविदा के रूप में कार्य कर रही हैं तो उनको इन इस परमानेंट भर्ती में पंद्रह अंक का फ़ायदा यानी वेटेज मिलेगा। तो अधिकतम पाँच साल का अनुभव इसमें काउंट किया जाएगा और वो आपको पंद्रह अंक का फ़ायदा इसमें मिलेगा और ये अंक आपको जो फाइनल मेरिट बनेगी उसमें ये अंक आपके जुड़ेंगे। तो पिछली भर्ती भी हुई थी 9212 पदों के लिए, तो उसमें हम आपको बता दें कि जो भी एएनएम बहनें थीं जो संविदा पर पहले से कार्य कर रही थीं उनको काफ़ी फ़ायदा हुआ था और उनका चयन भी इस भर्ती में हुआ है और वो ज्वाइनिंग कर चुकी हैं। तो आप सभी अभी से इस परीक्षा की तैयारी में जुट जाएं और मन से इसमें तैयारी करें और इस भर्ती में अपना चयन पक्का करें। हम आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो कृपया से लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह की महत्वपूर्ण एजुकेशन और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जानकारी हमारे चैनल पे समय-समय पे मिलती है। Thank you so much.